नमस्कार, सभी श्रोताओं को प्यार भरा सादर प्रणाम। प्रिय दर्शकों, आज बहुत ही खुशी का दिन है। बहुत एक लंबे अंतराल के बाद, करीब तीन महीने के बाद बर्फबारी शुरू हुई है और बहुत ही प्यार से साल 2024 की ये पहली बर्फबारी होना शुरू हो चुकी है। आज बड़े ही खुशी का दिन है, क्योंकि पिछले दो तीन महीनों में लोगों ने जंगलों में, ज़मीनों में आग फूक फूक कर हजारों जीव जंतुओं, कीड़े मकोड़े, जैव विविधता को ख़त्म कर दिया। तो आखिरकार इंद्र देवता को जो है ये बारिश और बर्फबारी इंसानों की खातिर नहीं, बल्कि पशु पक्षियों, जीव जंतुओं, कीड़े मकोड़े, जैव विविधता, इन तमाम जो भी जीव हैं धरती पर, उनकी खातिर ये बारिश और बर्फबारी देनी पड़ी, क्योंकि इंसान तो जो है वो अपने लिए गड्ढा खोदने का काम कर रहा है आज की डेट में, क्योंकि जिस तरह से जगह जगह पर अवैध खनन, पेड़ पौधों का काटान और इस तरह की जो है भयंकर सूखे की स्थिति में आग जलाना, वनों को जलाना, ये सब अपने लिए जो है वो गड्ढा खोदने वाली बात है। तो आज बड़ी ही खुशी की का दिन है, क्योंकि इस मौके का सबको इंतज़ार था, कब इंद्र देवता प्रसन्न होंगे, कब भगवान प्रसन्न होंगे, कब बारिश देंगे, कब बर्फबारी होगी, क्योंकि इस बर्फबारी से ही जो है पहाड़ों में पूरा जनजीवन चलता है, पूरा जनजीवन इस बर्फ़ के ऊपर ही निर्भर रहता है। तो आज बहुत ही खुशी का दिन है। इस दिन जो है पूरा जश्न सबको मनाना चाहिए और भगवान का जो है वो लाख लाख शुक्र करना चाहिए, क्योंकि बहुत ही जो है ये मौसम जो है वो उसने अपना रंग बदला था। मौसम की संभावना नहीं लग रही थी, बारिश होगी नहीं होगी, इसका जो है बड़ा ही एक कठिन सा लग रहा था, क्योंकि बादल आते थे चले जाते थे, बारिश की एक बूंद भी नहीं धरती पर आती थी। लेकिन आज जो है बहुत खूबसूरत नज़ारा है, खूबसूरत दृश्य है और बड़े ज़ोरदार, बड़े आराम से, बड़े प्यार से बर्फ़बारी शुरू हुई है और इस बर्फ़बारी का लुत्फ़ उठाइए आप भी और भगवान का लाख लाख शुक्र करिए। इस वक्त शिवन्या खन्ना जी भी बर्फ़ का आनंद ले रही है। क्या हाल है शिवन्या जी? शिवन्या जी, मैं वीडियो बना रहा हूँ, कैसा लग रहा है?
जोर से बोलो जरा। बर्फ देख करके कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है? हाँ नहीं चलो अभी होगी, अभी बहुत barfbari होगी। आप खुश हैं नाराज हैं? खुश हैं? इस खुशी में कोई नया वीडियो बनाएंगे आप भी? तो सुबह सुबह शिवन्या खन्ना जी भी बिस्तर से उठी हैं, ये भी अति प्रसन्न हैं। इनसे वार्तालाप हुई मेरी, आपने सुना है। तो ये बस एक खुशी को लेकर के, इस barfbari को लेकर के ये वीडियो आप सभी दर्शकों तक पहुंचा रहा हूं। प्रिय दर्शकों, आप सभी से गुजारिश रहेगी कि इस वीडियो को जितना भी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में मेरी मदद करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय चुराह।